नमस्कार, मैं हूं महेंद्र पांडे और आप देख रहे हैं M P watch. Gandhi Jayanti के अवसर पर आज हम आपको अहिंसा के ऐसे ऐसे पुजारियों से मिलाएंगे जो चींटी को भी कुचलना महापाप समझते हैं। इन्हें धन दौलत शोहरत से कोई मोह नहीं। ये एक राज्य से दूसरे राज्य हजारों किलोमीटर यूं ही पैदल निकल जाते हैं और आपको इनके बारे में जानकर आश्चर्य ये होगा कि ये अहिंसा के पुजारी अपने शरीर के बाल खुद अपने हाथों से ही नोच लेते हैं। इन्हें बाल कटवाने के लिए किसी नाई की आवश्यकता नहीं पड़ती। आखिर कौन है वो अहिंसा के सबसे बड़े पुजारी? आप देखिए हमारी इस स्पेशल रिपोर्ट पर। कहते हैं दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। ये कहावत ठीक चरितार्थ होती है उन जैन मुनियों पर जिन्हें महाराष्ट्र में अपने चातुर्मास के दिन बिताने थे, लेकिन कुदरत का कुछ ऐसा समय घुमा कि उन्हें मध्य प्रदेश के सतना में चातुर्मास बिताने पड़ रहे हैं। अभी हम हैं सतना के सरस्वती भवन में और हमारे साथ बहुत सारे जैन मुनि आचार्य जी हैं। हम आज उनसे बातचीत करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उन्हें आखिरकार इस बार चातुर्मास सतना में क्यों बिताना पड़ा। हमारे साथ हैं आचार्य वर्धमान जी सागर महाराज। हम महाराज जी से बात करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है महाराज जी आपका हमारे चैनल पे।
सतना में इसलिए चौमासा चतुर्मास करना पड़ा, कोरोना की वजह से हम आगे नहीं जा सके। यहाँ के लोगों का जो धर्म भाव था ये हमें सुनने आया था, फिर भी प्रत्यक्षात हम अभी देख रहे हैं कितने धार्मिक है या साधुओं की सेवा कितनी करते हैं, हमें अभी बहुत अच्छी तरह से करते हैं, हम अभी देख रहे हैं।
पूर्व से आपका निर्धारित कार्यक्रम क्या था कि इस बार चातुर्मास कहाँ बिताना है?
जैन मुनियों का वैसे चातुर्मास का संबंध ही नहीं, जहाँ जाए वहाँ चातुर्मास, उसको ही जो अचानक मेहमान आते हैं। हाँ, तो हमारा कोई भी कोई भी कार्यक्रम या कहाँ तक चलना है ये कोई निर्धारित नहीं रहता। जहाँ भी चौमासा की हाँ समय आ गया वहाँ चौमासा।
आप लोग वर्ष में कितने माह तक घूमते रहते हैं और कितने माह तक स्थायी रहते हैं?
करीब करीब चार महीने तक हम तो घूम एक ठिकाने ठिकाने में स्थायी रहते हैं और बाकी के आठ महीने तक यूं ही घूमते रहते हैं। धर्म प्रचार करना, लोगों को सही मार्ग पर लाना, बस यही उसको धर्म समझते हैं हम।
आपको कितने वर्ष हो गए अभी गुरु दीक्षा लिए हुए?
हाँ, दीक्षा लेके अभी अठारह बरस तो पूरे हो गए।
आपने क्यों दीक्षा ली? दीक्षा लेने के पहले आपको ये जो आचार्य हैं, आपको इसमें भी क्या आचार्य की पदवी के लिए तपस्या करनी पड़ती है या गुरु दीक्षा लेने के बाद कोई समय सीमा होती है? इसके बारे में थोड़ा विस्तार से हमारे दर्शकों को बताएं।
ऐसे स्पष्ट रूप से कोई ऐसे सीमा नहीं रहती, फिर भी जो प्रायः सीनियर रहते हैं उनको गुरु की आशीर्वाद से वो देते हैं, मेरे पीछे आप इस पूरे संघ को आपको चलाना है।
आप क्यों गृहस्थ आश्रम छोड़कर इस आश्रम में क्यों आए, आप बताएं।
वैसे देखा जाए तो मैं पहले एक गुरुकुल में पढ़ता था और वहाँ के जो गुरु महाराज थे उनको खास प्रेम मुझ पर था। उनकी सेवा करना या उनको गुफा जो भी है वो साफ करना, सभी काम मुझ पर था। और उनको देखकर हर रोज़ ऐसा लगता था मैं भी ऐसे गुरु क्यों न बन जाऊं, क्यों न बन जाऊं। फिर भी जब यूं ही कॉलेज गया, उसमें पीछे का जो मैंने सब कुछ भूल गया और आगे जो भी भूला था उसको अंकुरित हो गया। और मुझे लगने लगा अरे गुरु ने उनकी भी करोड़ों की संपत्ति थी और उसके पास तेरी क्या इतनी संपत्ति है, उन्हें छोड़ा था ना, किसके लिए? बस समाज के लिए, अहिंसा धर्म पालन के लिए। हाँ, दूसरों को मन को ठेस पहुंचाना, इसको ही हिंसा कहते हैं। बस प्रेम दो प्रेम लो, टेक एंड गिव इसको बोलते हैं ना, वैसे। और उनका ही मुझ पर बहुत असर हुआ कि जिसकी वजह से मैं सभी शादी और सर्विस बहुत अच्छी थी, गवर्नमेंट की सर्विस थी, वो गवर्नमेंट सर्विस या बच्चे भी सभी इतने होते हुए भी।
किस पद में थे आप?
हाँ, मैं तो टीचर था। हमारा जो संघ है वो टीचर का संघ कहला जाता है। इसमें करीब करीब यहाँ और वहाँ मिलकर दस टीचर ही है अभी।
गुरु दीक्षा लेने के बाद क्या आप लोग अपने परिवार से किसी भी तरह का संबंध रखते हैं?
क्यों नहीं रखते? ये जो भी श्रावक बैठे हैं उनके साथ हमारे जो रिश्ते हैं वो भी श्रावक है, बस यही रिश्ता। हाँ, आ गए, हाँ आप तो मंदिर जाते हैं, आप तो यूं ही धर्म पालन करते हैं, दूसरों को त्रास तो नहीं देते, बस यही पूछते हैं।
चातुर्मास में क्या आप लोगों को लिमिटेशन होती है कि आप एक जगह स्थायी रहेंगे? आप जिस तरह आठ महीने तक बिहार में रहते हैं, उस तरह चातुर्मास में आप क्या बिहार नहीं करते?
हाँ, चातुर्मास में मैं इस इसलिए विहार नहीं करते। चातुर्मास में इस पानी गिरने की वजह से ज़्यादा जीवों की उत्पत्ति होती है, छोटे छोटे जीवों की उत्पत्ति होती है। और अहिंसा इसका मतलब उस जीवों को बचाना, उस जीव को बचाने के लिए हम कम से कम व्यवहार करते हैं, कम से कम, यानी ज़्यादा करके ऐसे है दस किलोमीटर की एरिया में हम घूमते हैं। फिर भी कारण पड़ा तो क्या कारण, यदि यहाँ आहार की व्यवस्था नहीं होती तो दूसरी जगह हम जाते हैं। दूसरा, यहाँ कोई ऐसे नैतिक कोई ऐसे घटना घटी कि हम यहाँ नहीं रह सकते, इसलिए तो यहाँ तो सभी बिल्कुल खुशहाल है, अच्छा है।
आपने बताया कि हम साल में आठ महीने तक हम लोग बिहार में रहते हैं, तो बिहार में तो एक राज्य से दूसरे राज्य भी जाना होगा, तो क्या पैदल ही चलना पड़ता होगा? क्या आप लोग गाड़ी या किसी चीज़ का उपयोग नहीं कर सकते?
हाँ, गाड़ी का इस्तेमाल करने का सवाल ही नहीं आता। क्या है, गाड़ी को क्या आँख होता है क्या? वो कहीं हिंसा, ये जीव है जीव है। हाँ, हम पैदल चलते समय इधर उधर हमें देखना ही नहीं, बस आगे क्या है, जीव है तो उसको बचाना कैसे है, बस यही हम देखते हैं।
शाम के वक्त रुकना है, श्रावकों से कैसे आप संपर्क साधते हैं?
देखो, श्रावकों से संपर्क हम नहीं साधते, श्रावक हमसे संपर्क साधते हैं। और जहाँ भी हम जाते हैं वहाँ वो व्यवस्था करते हैं। समझ लो कहीं व्यवस्था नहीं है तो हमारे पास वो घास की चटाई रहती है, यूँ ही रास्ते के किनारे ही चटाई बिछा दिया और सो लिया, हो गया।
चातुर्मास के लिए क्या कोई प्लानिंग होती है कि इस बार यहाँ चातुर्मास बिताना है, या जहाँ चलते चलते बरसात शुरू हो गई वहीं चातुर्मास शुरू?
बरसात यानी क्या है, <clears throat> आषाढ़ से लेकर कार्तिक तक ये जो महीने हैं, इस महीने में चातुर्मास होता है और प्रायः इस महीने में ही पानी बरसता है। पानी आज बरस गया और चातुर्मास शुरू हो गया ऐसा नहीं है, ध्यान में गया। तो हमारी जो भी चौदस रहती है, चौदस से शुरू रहती है, उस दिन पानी बरसो या न बरसो। और जब भी कार्तिक अमावस्या होती है उस समय अपना चातुर्मास खत्म होता है।
सतना से आप और आपके ये मुनि कब प्रस्थान करेंगे? क्या पहले से कुछ तय हो गया है?
अरे नहीं, उसमें क्या, अभी एक करुणा तो बैठा है ना। यदि करुणा नहीं होता तो हम सोचते अरे इस तारीख को हम जाने की संभावना है। हम श्रावकों को भी नहीं बताते अभी हम जा रहे हैं, हमारी तैयारी करो, यूँ करो यूँ करो, को नहीं बताते हम। बस हम जाने लगे तो यूँ ही वो पीछे सभी हमारी तैयारी करते हैं।
सतना और मध्य प्रदेश के श्रावकों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे कि किसका वो पालन करें जिनके उनके जीवन में एक नई उमंगता आए?
हम यही कहेंगे, सभी जो जीव है वो जीव अपने सगे सोहरे ही है सभी। चाहे यदि पुनर्जन्म पर अपना विश्वास है तो निश्चित रूप से जो भी जीव है, चींटी से लेकर हाथी तक कोई भी जीव समझो, ये हमारे बिल्कुल सगे सोहरे ही है।
आज गांधी जयंती है आचार्य जी, गांधी जी के बारे में आप क्या जानकारी रखते हैं और लोगों को क्या आप गांधी जी के बारे में संदेश देना चाहेंगे?
मोहनदास इतने बड़े क्यों हो गए हैं और देव जो देव बनते हैं इतने उसको देव पद कैसे मिलता है? इसका कारण यह है कि जो त्यागते गए वो तैरते गए और जो जोड़ते गए वो डूबते गए। वैसे मोहनदास इस शब्द में सब कुछ आया है। क्या आया है? मोह न दास। वे मोह के दास कभी भी नहीं बने, इसलिए वे इतने बड़े हो गए। ध्यान में आ गया? तो इसलिए हमें भी उनसे सीख मिलती है। जैन गुरु और आ, रस्किन इनके ये शिष्य थे, तो जैन गुरु थे, उन्होंने यही बताया था। जब भी महात्मा गांधी इंग्लैंड पढ़ने के लिए, बैरिस्टर पढ़ने के लिए जा रहे थे, तब वो बेचरदास नाम के जो भी जैन गुरु थे उन्होंने उनको नियम दिया था, मैं वहाँ जाकर दारू नहीं पीऊँगा, स्त्री स्पर्श नहीं करूँगा और पूरे मांस का त्याग करूँगा। और उसका अच्छी तरह से उन्होंने पालन किया। जो व्रत का पालन करते हैं वे बड़े होते हैं। जैसे आम का पेड़ लगाने पर उसको आम ही लगते हैं क्या नहीं, वैसे बबूल का पेड़ लगाने पर आम नहीं लगेंगे। वैसे उन्होंने पहले छोटे बल बचपन से उसकी माँ ने, उनकी दादी ने, पिताजी ने अच्छे संस्कार किए थे और संस्कार का नतीजा वो इतने बड़े हो गए।
अभी हमारे साथ और भी जैन मुनि हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे और भी सवाल जवाब करते हैं। अब हम बात करेंगे जैन मुनि विदेह सागर जी महाराज से। महाराज जी, आप ये बताइए कि आप दीक्षा लेने के बाद आप लोग किस किस तरह का त्याग करते हैं?
मूल रूप से आचार्य भगवंतों ने शास्त्र में ये कहा है कि जो जैन मुनि रहते हैं वो jain deeksha लेने के बाद, दिगंबरी दीक्षा लेने के बाद अंतरंग और बहिरंग परिग्रहों का त्याग करते हैं। अंतरंग परिग्रह है वो चौदह परिग्रह होते और बहिरंग परिग्रह होते वो दस प्रकार के होते हैं। वो सब चौबीस प्रकार के जो परिग्रह है वो सब का त्याग कर कर ये दिगंबरी दीक्षा लेते हैं।
आप हमको, हमारे दर्शकों को विस्तार से दो चार ऐसे त्याग बताइए जो अन्य समाज के मुनियों द्वारा नहीं किया जाता, केवल जैन समाज के मुनि करते हैं। वो कठिन हमको त्याग बताइए, हमारे दर्शकों को बताइए जो कठिन त्याग हैं जैन मुनियों के, वो कौन से हैं?
सबसे मूल बात तो जैन मुनि बनने के बाद जैन मुनिपनत्व जो है उसमें सबसे बड़े त्याग कौन से होंगे, तो सबसे बड़ा त्याग पहला है वो बोला है केस लोच, अपने हाथों से अपने बाल उखाड़ना। वो बोला है कि वो साधना करते समय बहुत सारे जो जीव है या मनुष्य है वो साधना देखते समय ही उनको नमस्कार करते हैं कि इतना बड़ा त्याग इनमें है, क्योंकि उसी त्याग की वजह से सभी जो है वो जैन मुनि के सामने झुक जाते हैं। दूसरा सबसे बड़ा त्याग है वो नग्नत्व है, दिगंबरपना। पूरे शरीर पर एक भी कपड़ा न रहना, इसको नग्नता बोलते हैं। और दिगंबरत्व किसको को बोलते हैं? ऊपर से भी नग्न होना और अंतरंग से भी नग्न होना। इसका मतलब यही है कि सिर्फ कपड़े निकालने से न दिगंबर होते हैं ऐसा नहीं है कि कपड़े निकालने के बाद अंतरंग में जो कषाय आदि है उनका भी त्याग करना, इसको दिगंबर कहा गया है। तो ऐसे जो ऊपर से भी नग्न और अंदर से भी नग्न जो होते ये भी महान है। क्योंकि आजकल अपन देखते हैं कि ये दोनों की एकता किसी के पास आना बहुत कठिन बात है, लेकिन एक विश्व में ऐसे है जो दिगंबर साधु है वो दोनों की एकता लेकर अपने साथ चलते हैं। और उसके बाद कठिन परिश्रम कौन सा होता, सबसे महत्वपूर्ण बात कौन सी होती, जीवों की रक्षा। इसको ही महात्मा गांधी दो अक्टूबर को अहिंसा दिन पूरे विश्व में मनाया जाता है। और महात्मा गांधी जी ने भारत देश को स्वतंत्र करने में दो सूत्र लेकर वो उतरे थे स्वतंत्रता के लिए, वो है अहिंसा और सत्य। उनके अलग भी सूत्र है, क्योंकि उन्होंने अपने the experiment with truth इस किताब में महात्मा गांधी जी ने बताया है कि खुद बताते मैं चार सिद्धांतों के ऊपर पूरे विश्व विश्व में भारत की आजादी के लिए लड़ा हूं। वो चार सूत्र कौन से हो गए? तो एक पहला सूत्र है सत्य, दूसरा सूत्र है अहिंसा, तीसरा सूत्र है प्रेम और चौथा सूत्र है आत्मा की शक्ति। ये चार सूत्रों पर मैं पूरे विश्व में भारत को आजाद करने के लिए लड़ा हूं। और वो लड़ाई में उसने उन्होंने महात्मा गांधी जी ने, जिनको अपना देश या पूरा विश्व राष्ट्रपिता कहते हैं, क्योंकि हमेशा संत लोग कहते हैं कि जो खुर्ची का स्वीकार करता है वो राष्ट्रपति बन जाता है और जो खुर्ची का त्याग कर देता है वो राष्ट्रपिता बन जाता है। अपने जीवन में एक ही त्याग इतनी बड़ी बात है, और वो दो सूत्र सत्य और अहिंसा, उसके बल पर उन्होंने अपने देश को स्वतंत्र बनाया। और इसका मूल कारण कौन होगा? तो महात्मा गांधी जी के दो गुरु थे। एक जो आपको सभी को मालूम है, आप सुनते हैं कि टॉल्स्टॉय एक पहले गुरु थे, और दूसरे गुरु उनके थे कि मूल रूप से श्रीमद राजचंद्र जी। उनकी माँ के ऊपर श्रीमद राजचंद्र जी का बहुत बड़ा प्रभाव था और उनकी वजह से महात्मा गांधी के ऊपर भी ये जैन जो साधु थे उनका भी प्रभाव उनके ऊपर पड़ गया, और इसलिए उन्होंने सत्य और अहिंसा अपने तत्वों में लिया और इस सिद्धांत के साथ वो जीते थे। और महात्मा गांधी जी हमेशा कहते थे सत्य ही ईश्वर है और इस ईश्वर को प्राप्त करना क्या एकमात्र साधन है, वो अहिंसा।
अभी हमारे साथ और भी जैन मुनि महाराज जी हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे। अब हम बात करेंगे जैन मुनि श्रुत सागर जी महाराज जी से कि वो सतना में चातुर्मास अपना बिता रहे हैं, किस तरह का अनुभव है सतना में चातुर्मास बिताने का। महाराज जी, किस तरह का अनुभव है आपका सतना में चातुर्मास बिताने का?
असल में हम देखें कि जैन jainmuni जो चातुर्मास करते हैं वो वास्तव में अपनी साधना के लिए करते हैं, अपनी आत्म साधना के लिए ही, जहाँ समाज भी अनुकूलता देती है और हमें भी अनुकूलता होती है, ऐसी जगह चातुर्मास स्थापना करने की करते हैं। और जो अभी इस वर्ष का चातुर्मास यहाँ जो न कर रहे हैं हम, ये हमारी दीक्षा का दूसरा चातुर्मास है। एक चातुर्मास हमने महाराष्ट्र में किया था, दूसरा चातुर्मास सतना में करने का योग बना।
क्या चातुर्मास में प्रवचन वगैरह भी करते हैं आप लोग? क्या इस समय श्रावकों का जमावड़ा भी होता होगा कि उन्हें कुछ आप अमृत वचन दें?
हाँ, ऐसा होता है। सामान्य स्थितियों में तो जो ना रोज़ ही या तो जो ना धर्म प्रवचन या धर्म की कोई संबंधी उससे क्लास जैसे कहो इस तरीके का रहता है। रविवार को भी विशेष रूप से कोई जनरल प्रवचन होते हैं जो सभी लोगों को, अन्य समाज को भी जो ना लाभान्वित कर पाते हैं। लेकिन इस वर्ष की विशेष परिस्थिति ये होने के कोरोना के कारण ऐसा नहीं हो पा रहा है कि यहाँ पर जो ना कोई बैठ पाए, क्योंकि होता यह है कि सभी का बचाव, हमें अपना भी बचाव करना है और समाज का भी बचाव करना है कि वो भी पीड़ित नहीं हो पाए, हम भी पीड़ित नहीं हो पाए। समाज के लिए तो फिर भी एक रास्ता खुला हुआ है कि भाई अगर कोई पीड़ा होती है तो हॉस्पिटल में जो ना हॉस्पिटलाइज हो सकते हैं, लेकिन साधु के साथ में ऐसी व्यवस्था नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। हमारे साथ मुनि गुरुसागर जी महाराज भी हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे सतना के श्रावक किस तरह की आप लोगों की आवभगत कर रहे हैं।
पहली बात तो यह है कि जैन मुनि को जैन मुनि के लिए किसी आवभगत की आवश्यकता नहीं रहती। जैन मुनि अपनी आत्मा में लीन रहने और आत्मा का ध्यान करने के लिए और धर्म का प्रचार प्रसार जैसी बात के लिए अपने घर घर छोड़ते हैं। फिर भी सतना में जो चतुर्मास हो रहा है, हम लोगों की दृष्टि में हम बात करें, ये यहाँ के श्रावक न केवल जैन श्रावक, सतना की मैं जैनेतर समाज की बात करता हूँ। हम जब जंगल वगैरह के लिए बाहर निकले, आहार वगैरह चर्या जब हमारी होती है, हमारे दो ही काम बाहर जाने के रहते हैं, बाकी कुछ नहीं रहता। हम अपने में रहते हैं, अपना स्वाध्याय करते हैं। लेकिन वहाँ देखते हैं जैनेतर समाज के लोगों के भाव बड़े सुंदर रहते हैं, सटीक रहते हैं, विनम्रता उनके अंदर रहती है। और जैन समाज की तो बात ही अलग है। जिस तरह से यहाँ हमारा ये जो अक्षमास चतुर्मास की व्यवस्था हमारे आचार्य महोदय हम जैसा आज्ञा देते हैं वैसा हम सभी पूरा संघ उनकी आज्ञा में चलता है। और यहाँ आचार्य महोदय का रुकना हो गया, चातुर्मास यहीं होना है, ये तय हो गया। यहाँ के लोगों ने जितनी सेवा की, जिस तरह से समर्पण की भाव से उन्होंने श्रद्धा के भाव से सेवा की, वो स्तुत्य है उनका। बहुत अच्छा उनका काम है। हमारा बहुत आशीर्वाद समाज के लिए है, हमारा बहुत आशीर्वाद है सतना नगर के जन और जनितर पब्लिक के लिए है।
चलिए अब हम चलते हैं jain samuday के उन श्रावकों से भी बातचीत करते हैं और उनके अंदर किस तरह का उत्साह है। आपका नाम?
दिनेश जैन।
दिनेश जी, आप बताइए कि बिना प्लानिंग के अचानक आप लोगों को जैन मुनियों का समूह मिल गया, किस तरह का उत्साह है आपके और आपके पूरे समाज पे?
गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः, तस्मै श्री गुरुवे नमः। आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहता हूँ कि जिस शहर में ऐसे तपस्वी, ऐसे नग्न मुनियों का चौमासा होता है, वह शहर धन्य हो जाता है। हम अपने आप को बड़ा सौभाग्यशाली समझते हैं कि हमें बिना मांगे, कहते नहीं, बिन मांगे मो बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना भूख। हमें बिना मांगे मोती मिल गया है। हमारे आचार्य श्री बिहार क्षेत्र में शिखर जी, एक समेत शिखर जी तीर्थ क्षेत्र है, वहाँ की वंदना करके लौट रहे थे। इसी समय कोरोना महामारी का प्रकोप हुआ और लॉकडाउन हो गया। आचार्य श्री का संघ मिर्जापुर के पास हनुमना में कि उन्हीं लॉकडाउन के समय में फंस गया था, जिसके कारण वो बिहार करते हुए रीवा से होते अमरपाटन, सतना का तो दूर दूर तक चौमासा करने का इनका नाम नहीं था। पर
कैसे पता चला आपको कि अमरपाटन पहुंच गए हैं?
वहाँ से हमारे पास समाज के बंधु हैं, रीवा में भी हैं, अमरपाटन में भी है, मिर्जापुर में भी है, तो वहाँ से समाचार आते रहते हैं कि एक संघ ऐसा ऐसा परिस्थितियों में फंस गया है। तो हमारे सतना वासियों ने बहुत प्रयास करके सतना लाने की कोशिश की। हमारे आचार्य भगवंतों का या मुनि संघों का चौमासा ऐसी आसान बात नहीं है, बहुत प्रयास, बहुत श्रीफल चढ़ाने पड़ते, उसके बाद इनके चौमासे होते हैं। हमारी सतना समाज के मंत्री राहुल भैया, अध्यक्ष रमेश इंजीनियर, हमारे प्रभात भैया, रविंद्र भैया, हम लोग सब ने प्रयास करके हमारे पाटन गए और आचार्य श्री के चरणों में निवेदन किया कि आचार्य श्री आपके आशीर्वाद से आपका चौमासा हमारे सतना में होना चाहिए। हम समाज वाले बहुत ऋणी रहेंगे कि आचार्य श्री ने हमारे ऊपर बहुत कृपा दृष्टि की और आपका चौमासा हमारे संपन्न हो रहा है।
एक दो लाइन हम बोलेंगे।
आपका नाम?
प्रभात कुमार जैन। इनके चरण जहाँ पड़ते वह धरती तीर्थ बन जाती और जंगल में मंगल होता, धर्मामृत धारा बह जाती। तो हमारे सतना का ये सौभाग्य है कि सतना एक तीर्थ क्षेत्र बन गया महाराज जी के चरण पड़ने से।
चातुर्मास में जिस तरह प्रवचन होने चाहिए उस तरह प्रवचन नहीं हो पा रहे हैं। कोरोना को लेकर काफ़ी आप लोगों को बंदिशें हैं। क्या मिस कर रहे हैं आप लोग कि चातुर्मास में क्या होना चाहिए और क्या नहीं हो पा रहा है? आपका नाम बताइए।
मैं सतना दिगंबर जैन समाज का मंत्री राहुल जैन। जैसा कि हम लोगों को चौमासे में क्रियाएं करना चाहिए, वैसी क्रियाएं तो नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन फिर भी हम लोग प्रातः पाँच बजे से उठकर मुनि संघ की सेवा में लग जाते हैं, मुनि संघ की चर्या में पूरा सहयोग करते हैं और मुनि संघ जैसा आदेश निर्देश करता है उसी प्रकार से हम लोग पूरा सहयोग करते हैं। ऐसी भावना भाते हैं कि हर भव में सतना जैन समाज को ऐसा चातुर्मास मिले, ऐसा पुण्य का अवसर मिले, ऐसे मुनिराजों की सेवा करने का अवसर मिले। हम देख रहे हैं कि करीब नब्बे परसेंट मुनिराज साठ वर्ष से ऊपर के हैं। सतना के इतिहास में यह पहला ऐसा चातुर्मास है कि जिसमें हम लोगों को साठ वर्ष से ऊपर के महामुनिराजों का सेवा करने का अवसर प्राप्त हो रहा है। हम लोग धन्य हैं, हम लोग की समाज धन्य है और सतना पूरा अन्य जैनेतर लोग भी इतना सहयोग करते हैं कि मुनिराज जब जंगल सवेरे साढ़े छः बजे जाते हैं तो वो नतमस्तक होकर मुनि चरणों में नमस्कार करते हैं। वो लोग भी सोचते हैं कि कैसे इतने अवस्था में ऐसे ये मुनिराज यहाँ पर विचरण कर रहे हैं, जंगल जा रहे हैं, ठंडी में बरसात में कोई वस्त्रों का धारण नहीं करते हैं, ऐसे ही करते तपसैल तटी तट पर तरुतल वर्षा की झड़ियों में, समता रसपान किया करते सुख दुख दोनों ही घड़ियों में। ऐसी भावना लेके पूज्य मुनिराज संघ विराजमान है।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपने देखा कि किस तरह जैन श्रावकों में कितना ज़बरदस्त उत्साह है जैन मुनियों का चातुर्मास सतना में होने के कारण। चूँकि कोरोना संक्रमण के कारण जो उत्साह होना चाहिए था, प्रवचन होने चाहिए थे, अमृतवाणी सुनने को मिलती, वो सुनने को नहीं मिल पा रही है। उसको ज़रूर जैन समाज के लोग मिस हो रहे हैं, क्योंकि एक साथ ज़्यादा लोग एकत्रित नहीं हो सकते हैं। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसे लगी, आप अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दें और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और लाल वाली सब्सक्राइब बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपसे एक नई स्पेशल स्टोरी के साथ। तब तक के लिए आप हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।